दोस्तों आज मैं एक ऐसी लोन एप्लीकेशन के बारे में आपको बताऊंगा जहां से आप सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर पूरे 9 लाख रुपए तक की लोन ले सकते हो। और यहां पर आपको जो भी लोन मिलेगी वो एक एनबीएफसी कंपनी के थ्रू ही मिलेगी। तो ये बहुत ही ट्रस्टेड एप्लीकेशन भी है। तो ये कौन सी एप्लीकेशन है, यहाँ पर लोन अप्लाई कैसे करना है और हमें यहाँ पर दोस्तों लोन मिली हुई है तो उसका प्रूफ भी आपको बताएंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आप इस video को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेंगे। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये video pasand aaye तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरीके से न्यू video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर आप इस एप्लीकेशन का लोन देखो, ये कंपनी दस हज़ार रुपये से लेकर पूरे नौ लाख रुपए तक की लोन प्रोवाइड करती है, वो भी सिर्फ गवर्नमेंट आईडी पर, यानी कि सिर्फ और सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर आप यहाँ पर नौ लाख रुपए तक की लोन ले सकते हो। यहाँ पर आपको कोई भी अदर डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन से लोन अप्लाई करने का प्रोसेस आपको दिखाएंगे। उसके बाद ये एप्लीकेशन कौन सी है, यहाँ पर आपको किस तरीके से लोन मिलेगी उसका प्रोसेस भी बताएंगे। तो यहाँ पर लोन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हमें अपना पैन कार्ड नंबर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर हमारा एम्प्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट करना है कि हम सैलरीड है या सेल्फ एम्प्लॉय। उसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ पर एनबीएफसी, एनबीएफसी पार्टनर और बैंक वगैरह बताई हुई है, इनमें से किसी एक से है आपको लोन मिलेगी ज़रूर। अब ये सारा डिटेल फिल करके यहाँ पर सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब जैसे कंटिन्यू करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमारे सामने फोर स्टेप आएंगे और चारों स्टेप हमें कंप्लीट करने हैं यहाँ से लोन लेने के लिए। पहले में दोस्तों यहाँ पर हमें कुछ बेसिक डिटेल देनी है। उसके बाद यहाँ पर हमें अप्रूवल ऑफर मिलेगी। ऑफर मिलने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें कंप्लीट केवाईसी करनी है और हमें यहाँ पर ऑटो पे सेटअप करना है, यानी कि हर मंथ की ईएमआई ऑटोमेटिक से हमारे बैंक अकाउंट से कट जाए। अब यहाँ पर दोस्तों बेसिक डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर हमारा फुल नेम एंटर करना है, जो पैन कार्ड में है वो सेम वैसा ही। उसके बाद यहाँ पर हमारा ईमेल एड्रेस देना है, यहाँ पर हमारी डेट ऑफ बर्थ देनी है। नीचे यहाँ पर हमारा जेंडर सेलेक्ट करना है और उसके बाद नीचे यहाँ पर हमारा पिन कोड नंबर एंटर करना है। उसके बाद नीचे आओगे तो यहाँ पर हमारी मंथली इनकम एंटर करनी है। उसके बाद यहाँ पर हमारी इनकम मोड सिलेक्ट करना है कि हमारी इनकम बैंक में आती है या कैश में आती है। उसके बाद सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे सबमिट करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा। अब यहाँ पर हमारी एलिजिबिलिटी वगैरह चेक होगी और तुरंत ही हमें बता दिया जाएगा कि हम कितनी लिमिट के लिए एलिजिबल है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो हमें यहाँ पर पूरे तीस हजार रुपए की लिमिट मिली है। यहाँ पर आप देखोगे तो कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज मिल चुका है। यहाँ पर हम दस हजार रुपए से लेकर पूरे तीस हजार रुपए तक की लिमिट ले सकते हैं। अगर यहाँ से हम तीस हजार रुपए के लोन लेते हैं तो यहाँ पर बताया गया है कि हर मंथ हमें दो हजार नौ सौ चौरासी रुपया रिपेमेंट करना होगा। बारह महीने का हमें टेन्योर मिला है। अब यहाँ पर एक डिटेल का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके हमारे लोन पर कितना फीस एंड चार्ज लगेगा वो हम यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, अगर हमें तीस हजार रुपये के लोन बारह महीने के लिए लेते हैं तो उस पर चौंतीस परसेंट इंटरेस्ट लगाया जाएगा। दो हजार नौ सौ चौरासी रुपया हमें हर मंथ ई एम आई पे करना होगा। बारह महीने का टेन्योर मिला है। तीस हजार रुपये की लोन अमाउंट है हमारी, उसमें से नौ सौ पचहत्तर रुपया प्रोसेसिंग फीस लगाई जाएगी, एक सौ सत्तर रुपया जीएसटी लगाई जाएगा, पाँच हजार आठ सौ आठ रुपया टोटल इंटरेस्ट लगेगा और ये सारा कुछ काट के अट्ठाईस हजार आठ सौ रुपया हमारे बैंक अकाउंट में आएंगे। और हम इस लोन की बात करें तो अगर हम ये तीस हज़ार रुपये की लोन बारह महीने के लिए लेते हैं तो हमें सात हज़ार या साढ़ा सात हज़ार रुपया ज़्यादा चुकाना रहता है। तो इतनी महंगी पड़ती है दोस्तों ये लोन। तो यहाँ पर सिंपली हम अभी गो इट पर क्लिक करेंगे। अब इस लोन को लेने के लिए नीचे एक ऑप्शन मिलेगा स्टार्ट योर एप्लीकेशन, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है। जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमें कुछ वर्क डिटेल देनी है, तो वर्क डिटेल में फिर से हमें यहाँ पर ऑक्यूपेंट टाइप सिलेक्ट करना है कि हम सेलिड है या सेल्फ एम्प्लॉय। तो हम जिसका लोन अप्लाई कर रहे हैं वो एक सेलिड पर्सन है, तो यहाँ पर हम सेलिड पर्सन सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारे कंपनी का नाम एंटर करना है जिस भी कंपनी में हम काम करते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारा टोटल वर्क एक्सपीरियंस एंटर करना है। यहाँ पर हमारी इंडस्ट्री टाइप सिलेक्ट करनी है कि कौन सी इंडस्ट्री में हम काम करते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारी नेट मंथली इनकम एंटर करनी है। उसके बाद सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे सबमिट करेंगे तो हमारे सामने अगला स्टेप ओपन हो जाएगा जिसमें हमें केवाईसी करनी है। अब केवाईसी में हमें यहाँ पर आधार कार्ड की डिटेल देनी है, तो आधार कार्ड नंबर यहाँ पर एंटर करेंगे। यहाँ पर कैप्चा कोड शो करेगा, वो यहाँ पर एंटर करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो हमारे आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी यहाँ पर हमें एंटर करना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो हमारा आधार कार्ड केवाईसी यहाँ पर सक्सेसफुली हो जाएगा। अब अगले पेज में यहाँ पर हमें एक सेल्फी देनी होगी, तो सेल्फी के लिए यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन बताया हुआ है, इसे फॉलो करते हुए हमें यहाँ पर एक सेल्फी देनी है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा टेक फोटोज, तो उस पर क्लिक करके यहाँ पर हमें एक सेल्फी दे देने हैं। जैसे हमने यहाँ पर सेल्फी दी है तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमें यहाँ पर बताया गया है कि congrats your loan is approve, यानी कि हमारी लोन एप्लीकेशन यहाँ पर अप्रूव हो चुकी है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू टू ई मैंडेट, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों हमसे एक बैंक डिटेल पूछी जाएगी, जिस बैंक अकाउंट में हम इस लोन अमाउंट को लेना चाहते हैं वो बैंक डिटेल यहाँ पर हमें एंटर करनी है और यही बैंक अकाउंट से दोस्तों हमारी हर मंथ की ईएमआई भी कटेगी, तो यह बात का ख्याल रखना है। अब यहाँ पर बैंक अकाउंट में यहाँ पर हमारा आईएफएससी कोड एंटर करना है। यहाँ पर हमारा अकाउंट टाइप सिलेक्ट करना है कि सेविंग है या करंट। उसके बाद यहाँ पर अकाउंट नंबर, दोबारा से वही अकाउंट नंबर यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर हमें चूज करना है कि हम ई मैंडेट कैसे करना चाहते हैं, डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं या नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पर नेट बैंकिंग से करना चाहेंगे तो यहाँ पर हम नेट बैंकिंग चूज करेंगे और उसके बाद यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक करेंगे। जैसे कंफर्म करेंगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमारे नेट बैंकिंग का यूजर नेम और पासवर्ड एंटर करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो हमारे बैंक में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पर एंटर करेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे तो हमारा ई मैंडेट यहाँ पर दोस्तों सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा और हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कॉन्ग्रेचुलेसन का मैसेज फिर से आ चुका है और यहाँ पर बताया गया है कि आपकी लोन एप्लीकेशन सबमिट हो चुकी है। अब इसके बाद दोस्तों कुछ नहीं करना है, यहाँ पर एक या दो घंटे वेट करना है। एक या दो घंटे के अंदर हमारी लोन अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में पहुंच जाती है और विदिन से विदिन चौबीस घंटे का समय दोस्तों यहाँ पर एक कंपनी लेती है। अब यहाँ पर दोस्तों हमारी एप्लीकेशन और ई मैंडेट डिटेल सारी चेक होगी और उसके बाद तुरंत ही हमारे लोन अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर देगी।
तो इस तरीके से दोस्तों आप इस एप्लीकेशन से लोन ले सकते हो। आपने देखा कि यहाँ पर सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर हमें पूरे तीस हज़ार रुपये की लोन मिल चुकी है। तो अगर आप भी आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर लोन लेना चाहते हो तो आप इस एप्लीकेशन की तरफ डेफिनेटली आ सकते हो। तो अब चलिए दोस्तों जानते हैं कि ये एप्लीकेशन कौन सी है। तो दोस्तों आज मैं जिस एप्लीकेशन के बारे में बता रहा हूँ उस एप्लीकेशन का नाम है एयरटेल। जी हाँ दोस्तों, एयरटेल से ही आप 9 लाख रुपए की लोन सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर ले सकते हो। तो दोस्तों अगर आप भी एयरटेल से लोन लेना चाहते हो तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेनी है। उसके बाद उसे ओपन करना है। अब यहाँ पर दोस्तों ओपन करोगे तो अगर आप नए यूजर होगे तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर वगैरह से साइन अप करना होगा। उसके बाद आपके सामने इस तरह होम पेज आएगा। यहाँ पर दोस्तों इसका मोबाइल नंबर से साइन अप करने के लिए आपके पास एयरटेल का सिम होना चाहिए, तो ही आप यहाँ पर साइन अप कर पाओगे। अब दोस्तों यहाँ पर एक बात तो क्लियर है कि यहाँ से लोन लेने के लिए आपके पास एयरटेल का सिम होना चाहिए। अब यहाँ पर जैसे आप मोबाइल नंबर से साइन अप वगैरह कर लोगे तो आपके सामने इसका होम पेज ओपन हो जाएगा। इसमें दोस्तों आपको बहुत सारे प्रोडक्ट दिखेंगे, जैसे कि रिचार्ज एंड बिल पेमेंट कर सकते हो। यहाँ पर आपको क्रेडिट कार्ड वगैरह भी शो करेगा, उसके लिए भी आप अप्लाई कर सकते हो। जैसे बहुत सारे ऑफर और बहुत सारे प्रोडक्ट देखने को मिलेंगे, आप चाहे तो इसका यूज कर सकते हो। अदरवाइज अगर आपको लोन की जरूरत है तो यहाँ पर दोस्तों नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पे का, सिंपली उस पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा। अब इस पेज को थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर एक सेक्शन दिखेगा एयरटेल फाइनेंस का। इसमें आप देखोगे तो आपको यहाँ पर चार प्रोडक्ट दिखेंगे। यहाँ से आप पर्सनल लोन भी ले सकते हो। यहाँ पर अप टू नाइन लाख रुपए तक की पर्सनल लोन प्रोवाइड करती है एयरटेल कंपनी। उसके बाद क्रेडिट कार्ड के लिए भी अप्लाई कर सकते हो, अपना फ्री में क्रेडिट स्कोर भी चेक कर सकते हो और ई एम आई कैलकुलेट भी कर सकते हो। तो आज हम यहाँ पर दोस्तों पर्सनल लोन की बात करेंगे तो यहाँ पर एक पहला ऑप्शन है, उस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही उस पर हम क्लिक करेंगे तो अब आपके सामने वही पेज आ जाएगा जहां से हमने वीडियो की शुरुआत की थी। अब यहाँ से आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप इस एप्लीकेशन से आसानी से लोन ले सकते हो। तो चलो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।